नमुश्कार में उप्रिया आज है तीन जुलाई खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर फेर्म इंडिया के लोकप्रिय पुलिस कप्तान 2021 की सूची में आए पाज बिहारी अगनबारी कारेकरताओं की सैक्ष्निक योगिता बढ़ाएगी सरकार सबसी भूशन हजारी पंचुतत में हुए बिली आज पूरे विश्व में मनाई जाएगी अंतराश्य प्लास्टिक बैग प्री डे अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की और विस्तार से बिहार में कोबिट-19 के मिले दोसों से कम मामले स्वास्ति पभाग की तरफ से मिली जानकारी के नुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 181 मरीजों की पुष्टी हुई है जिसके बाद बिहार में आक्टिव मरीजों की संख्या 1692 पर पहुँच गई है इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो बिश्टिपूर में साथ, सारन में 18, शेकपुरा में 1, शिवहर में 2, सीतामरी में 2, सिवान में 5, सुपॉल में 1, वैशाली में 3, वैश्चमपारन में 6 मामलों की पुष्टी हुई है इसके साथ ही बीते दिन के पिछले 24 घंटे में दो ऐसे मामले सामने आए हैं जो दूसरे राज्यों के हैं लेकिन इनके सैंपल बिहार के अलग-अलग जुलमें कलेक्ट किये गए हैं इसके साथ ही बीते दिन के पिछले 24 घंटे में एक लाग 22,004 सैंपल की जाच की गई है व परिक्षा 24 जुलाई से 28 जुलाई तक जारी की जाएगे जिसको लेकर परिक्षा के लिए पटना में सेंटर बनाएगे हैं। फेम इंडिया के लोगप्रिय पुलिस कप्तान 2021 की सूची में आए पाँच बिहारी जुसमें मुंगेर के पुर्व स्पी लीपे सिंग का नाम शामिल है। फेम इंडिया ने हर साल के तरह इस बार भी जुलाई स्तर पर सुरक्षा, शान्ती और जंता में कानून के प्रति विश्वास जगाने में अपनी बहतर भूमिकार रहे पुलिस कप्तानों को श्रे पर सम्मान देने का निन्य लिया है। वर्तमान में देश भर में करीब 700 में से अधिक जुलाई पुलिस कप्तानों में सिर्फ 50 लोग प्रिये पुलिस कप्तानों के दाम की घोशना की गई है जिसमें से 5 पुलिस कप्तान विहार के है। इंटर पास कर चके चात्र कर सकते हैं अमीन का कोर्स। सरकारी या प्राइवेट टोनों के लिए योग्य हो जाएंगे। इतना ही नहीं इस कोर्स को कर लेने से अमीनों की बरतमान कमी भी अब दूर हो जाएगी। हाई कोट ने उर्दु सिक्षकों की बहाली को लेकर उचित पैसला लेने का जारी क्या देश। बिहार राज उर्दु सिक्षक संग की एक या चिका पर सुनवाई करते वे पतना हाई कोट ने बिहार सरकार को सक्ता देश जारी क्या है। हाई कोट ने कहा कि सरकार को माधमिक और उच्छ माधमिक उर्दू सिक्षकों की बहाली के लिए तीन महीने के अंदर उचित फैसला लेना होगा। मामले में चीफ जस्टिफ संजेकरोल और जस्टिस एसकुमार की खंड़पीट ने सुनवाई की है। इस मामले में उर्दू सिक्षक संग का कहना है कि माधमिक और उच्छ माधमिक उर्दू सिक्षकों की बहाली के लिए तीन महीने के अंदर उचित फैसला लेने को कहा है। आंगन बारी कारेकरताओं की सेक्षनिक योगिता बढ़ाएगी सरकार। समाच कल्यान बिभाग में आंगन बारी कारेकरताओं की सेक्षनिक स्तर में सुधार लानी की दिश्रा में अब एक नई पहल की है। इसको लेकर राज में सुननदिनी कारिक्रम की शिरवात कर दी गई है जिसके तहर अब आंगनबारी कारिक्रताओं को प्रारमभिक बालवस्था देखवाल एवं सिक्षा विशेपर छे बहीने का सर्टिफिकेट कोर्स और एक साल का डिप्लोमा कोर्स करवाये जाना है। इसके साथ ही आंगनबारी कारिकरताओं के लिए ECCE विशेपर सर्टिफिकेट डिप्लोमा कोर्स में पंजी करण शुरुप राजसरकार द्वारा वहन किया जाएगा। विहार के अंचलों में 534 डेता इंट्री ऑपरेटर की होगी नियोग थी। 20 जुलाई से पहले राजस वेवं भूमी सुधार विभाग के अपर मुख्यस्तफचिप विवेक कुमार सिंग ने आधुनिक अभिले खागार सेह डेता केंड्रों को संचालित करने का देश दिया है। इसके लिए पेटरों से 534 डेता इंट्री ऑपरेटर की सेवाई मांगी गई थी। अपने जीवनकाल में कविता जितना हक और इत की बोली स्त्री अकांग्षा के मांचित्र नागपाश में स्पेस लेखिकाएं और राजियंदर यादर संपादन प्राथना के बाहर और अन्य कहानियां सोन मच्री नामक कई रचनाएं की हैं। बिहार के कई जिलो में जारी हुआ यलो अलर्ड तो कई जिलो में है और इंज अलर्ड। गोपाल गंज और सिवान का नाम शामिल है वही जिन जिलों के लिए औरेंज अलर जारी क्या गया है उसमें सारन, समस्तेपुर, वैशाली, पतना, भोजपूर, मुंगे, पश्चुन चंपारन, पुर्वी चंपारन, सीतामडी, शिवहर, गोपाल गंज, वैशाली, खगड़ ग्राम में अंतम संसकार किया गया, ग्याथो गुरवार देदा थी, उनका पार्थिव शरीर, उनके पैत्रिक आवाज पहुचा, दिया गया था और जिसकी बार देखते ही देखते, पुरा गाओं वहाँ एखटा हो गया, सभी अपने नेता के अंतम दर्शन पाने के लिए इचुक थे, महीं बीते दिन स्थानिय घाड पर उनका क्रिया कर्म किया गया, जिससे पहले उनकी अंतम यात्रा निकाले गई, इस मौके पर हजारों की भीर साथ शलती रही, महीं उनके अंतम यात्रा के दौरान विहार सरकार की तरफ से भी कई विधायक मौजूद थे विहार में जलती छटे चरन के सिक्षप मियोजन का काम शिरू होने वाला है, हाला कि उससे पहले ही सरकार पूरे सतर्फ मोड में काम कर रही है यही कारण है कि हाली में सिक्षप मियोजन को लेकर सिक्षा विभाग के मंतरे विजय कुमार चौधरी ने अपना बयान ज़ारी किया है वो ओन्लाइन यूट्यूब के माध्यम से निकरानी रखेंगे, सब्सक्राइब से नजर रखी जाएगी, गड़बडी की हर सूश्रा पर विभाग अक्टिव रहेगा और DEE सहित BEO से जवाब मांगा जाएगा पंचायतों में टैक्स लिये जाने की नियामवाली आएगी जल्ड़, ग्राम पंचायतों द्वारा टैक्स वसूले जाने की नियामवाली तयार कर दी गई है, हाला कि ये भी राजस्तर पर ही तयार की गई है, इसको अभी कैबिनेट की स्विकृति लेना बाकी है, कैबिनेट से सालाना 250 रुपे टैक्स लिये जाएंगे हाला कि सरकार द्वारा तै की गई टैक्स की राशी से कम की वसुली का प्रावधान सम्मन्भित पंचायत कर सकती है बिहार के CBSE स्कूल में 4500 से ज्यादा अभ्यर्थी ग्रेस अंक के जरिये हुए पास बिहार में कोरोना के माहौल में CBSE परिक्षार्थियों को ग्रेस मार्थ का भरपूर फायदा मिला है यह कारण है कि ग्रेस मार्थ से CBSE के 4655 परिक्षार्थी पास हो गया है इतना ही नएख ख़बर तो ये भी है कि CBSE की तरफ से 665 चात्रों को 5 मार्थ तक का ग्रेस अंक दिया गया है CBSE की तरफ से मिली जानकारी के नुसार राज़मे कुल CBSE के वानिता प्राप 1101 स्कूलों में 547 ऐसे स्कूल है जहां पर 111 की वार्षी परिक्षार्थ 1376 चात्रों के ग्रेस अंक दिया गया है आज इंतराश्वे प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस है जागरुकता फैलानी के लिए ये दिवस तो घोशित कर दिया गया लेकिन बढ़ते प्रदूशन और आने वाली पीडी के लिए लगातार बढ़ते खत्रे को लेकर अभी वी सज़क नहीं हुई है लगातार प्लास्टिक का इस्तमाल बरताई जा रहा है ऐसे में बिहार सरकार की तरफ से भी हाली में प्लास्टिक पर रोग थाम लगानी के लिए जरूरी कदम उठाएगे है इसको लेकर विहार बे सिंगल यूज प्लास्टिक का अंदर्मान और रुपियों करते वे पकड़े जाने पर 15 दिसम्ब से एक लाख रुपे तरका जिर्माना या पान साल तक की सकता है जिसके तहट सिंगल यूज प्लास्टिक या थर्मोकाव से सामागवी बनाने वाले थोक विक्रेता, दुकानदार और फेरी वाले को 14 दिसम्ब 2021 तक अपना स्टॉक खत्म कर देना होगा भारत के इतिहास में आज की तारी के कार्णों से दर्च पुर्टकाल ने 1661 में मुंबई और तंजो और इंग्लैंड के राजा चाल्स त्वित्य को दिया था मराथा सेना ने 1760 में दिली पर कबजा किया बाल गंगाधर तिलक को 1908 में अंग्रेज सरकार ने देशतरों का आरोप लगा कर आज के दिन गिरफ्तार किया था कौलकता में दूसरे हावरापुल के नाम से मशूर विद्या सागर सेतुकांदर्बान 1989 में हुआ महेश भूपती और मेरी पियर्स ने 2005 में विंबल्डन टेनिस का मिशृत यूगल खिताब आज यू के दिन जीता हिंदी फिल्म अभीरेता राजकुमार का निदन 1996 में आज यू के दिन हुआ था मुख्यमंतरी निटीश कुमार को लेकर जीतन रामांजी और उनके पुत्र के सुर अलग-अलग में जरार है जिसके बाद मदन सहनी के स्टीफे के पेशकरश के बाद से सियासत गर्मा गई है जिसको लेकर ही जितनराम मांजी ने भी अपना बयान जारी किया है जिसके तहट उन्हाने बिहार में अफसर शाही की बात को सुईकार करते वे कहा कि अंदर ही अंदर क्याबनेट की कई मंत्री अफसर शाही से त्रस्थ है लेकिन मूँ खोलना नहीं चाह रहे है वही दूसरे मंजीत सिंग अब जद्यू में ही रहने वाले हैं अब वो राज़ब में शामिल नहीं होंगे लेकिन सबसे खास बात यह है कि मंजीत सिंग को पार्टी में रोकने के लिए मुख्य मंत्री नितेश कुमार ने कुछ शेहरों पर यकीन किया था और उन शेहरों ने अपना काम बखुबी निभाया है जिसमें से एक नाम लेशी सिंग का है इसाथी इसमें पूर्ग मंत्री जैकुमार सिंग ने भी एहम भूमिका निभाई है मदन सेहनी के मामले में लालू जादर ने किया नितेश कुमार का खेराव विहार की राजनिती इंदनोग गर्माई नजरा रही है कभी मंदन सेहनी के बगावती रवये ने सरकार की परिशानी बढ़ा दी है वहीं विपक्ष को बुद्दा दे दिया है जहाँ एक तरफ विहार सरकार ने मंजीत सिंग को पार्टी में वापस बुलाने में कामियाभी हासिल किये वहीं दूसरे तरफ मदन सेहनी के इस्तीफे के कारण विपक्ष मुखर हो गया है इसी कड़ी में राज़त के मुख्या लालोपसाद यादव ने भी सरकार पर निशाना साधा है जो इसके तहतरों ने बीटे दिल अपना ट्वीट जारी करते वे कहा कि थर्ड डिविजिन वाले जब मुख्यमंत्री बनते हैं तो इस तरह होना लाजमी है उनका इशारा जदियो की 43 सीटों को ले कर था विहार वधान सभा चुराप में मिली सीटों के मामले में जदियो तीसरे स्थान पर थी पहले स्थान पर राज़त और दूसरे स्थान पर भाजपा थी गिरते परते, रेंगते लोटते, धन बल प्रशासनिक छलके, बलबूते जैसे तैसे थर्ड डिविजिन प्राप चालिज सीट वाला जबने दिखता लोग मर्यादा और जनालेश को ताक परकर मुख्यमंत्री बनता है तब ऐसा होना स्वाभाविक है पटना पहुंचते ही चुराग को पशुपति पारस ने दीन नसीह लोजपा मिज़ारी पाइवारिक और राजरेती कलह के बीच लोजपा की नवनेउत अध्यक्ष राजधानी पटना पहुंचे जहां पहुंसे उन्होंने अपने भतीजे उर्फ चुराग पासवान को दो टूप नसीह दी जिसके तहट रामविलास पासवान की जेंती को लेकर बिहार आए पशुपति पारस ने कहा कि चुराग पासवान रामविलास जी के बेटे हैं उनको भी जेंती मनाने का अधिकार है मैं रामविलास पासवान जी का भाई हूँ मेरा भी अधिकार है मैं भी अपने इस तर से आयोजन करूँगा वहीं चिराग के आशिरवाद यात्रा के बारे में पुछी जाने पर उन्होंने कहा कि उनकी आशिरवाद यात्रा निकालना अच्छी बात है हाला कि उनको आशिरवाद यात्रा निकालने से अच्छा श्रधांजली सभा का आयोजन करना चाहिए जब राम विलास जी रहे ही नहीं तो किस बात का अशिरवाद यात्रा इतना ही नहीं उन्होंने आगे यह भी कहा कि जमुई चिरा की कर्म भूमी है इसलिए उन्हें हाजिपुर के बजाए जमुई से आशिरवाद यात्रा की शिरवाद करनी चाहिए मुकेश सेहनी ने अपना उतरप्रदेश अभियान किया शुरू अगले साल उतरप्रदेश विधान सभा का आयोजर होने वाला है जिसको लेकर अभी से ही तयारी शुरू हो गई है वहीं यूपी विधान सभा में इस बार बिहार के भी कई राजरेतिक डल अपनी किसमा दाज माने वाले हैं जिसमें मुकेश सेहनी का नाम भी शामिल है मुकेश सेहनी ने तो उतरप्रदेश विधान सभा को लेकर अपनी तयारी भी शुरू कर दी है इस बावत बीते दिन ही मुकेश सेहनी उतरप्रदेश दौरे पर निकले यूपी दौरे पर पहुंचे मुकेश सेह लिए वहाँ अपनी पार्टी के विधान सभा चुनाव लड़ने और आगी की रणीती पर स्थानिय निताओं के साथ चर्चा की जिसके बाद अम्मुकेश सेनी आरक्षन नहीं तो गठवन्दन नहीं नारे के साथ उतरप्रिदेश का चुनावी विबल फूग चुके हैं। के आरके ने वीदे दिन अपना ट्वीट जारी करते वे कहा कि 28 साल पहले एक वाहियात फिल्म वक्त हमारा है रिलीज हुई थी। मैंने इस फिल्म को दिल्ली के लाचपत नगर के थियर्टर में देखा था। मैंने अपनी महनत की कमाई को इस फिल्म को देखने में देखने को मिला है इसी कड़ी में हाली में भारत की एक और महिला ने देश का मान बढ़ाने का काम किया है जिसके तहट माना पटिल ने युनिवर्सलिटी कोटा के माध्यम सी आगामी टोकियो ऑलंपिक के लिए कौलिफाई कर लिया है ऐसा करने वाली वो पहली भातिया महि 2020 में हिसा लेंगी क्योंकि इससे पहले श्रीहरी निटराज और साजन प्रकाश ने ओलंपिक में अपनी योगिता के चलते स्थान बनाया था माना कि इस उपलब्धी पर खेल मंत्री के रिण डिजुजु ने भी बढ़ाई दी है BCCI ने पूरी की विराथ खोली की खुआ है इंग्लांड की परस्तियों में बिना अभ्यास माच खेले ही वर्ल्टेस्ट चंपियंशिप फाइनल के लिए उतरी तीम इंडिया को हर का सामना करना पड़ा था जिसके बाद सही BCCI की खूब केरकी हो रही है जिसके बाद अभी है मुकाबला 20-22 जुलाई तक खेला जाएगा आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे हाली में न्यूजिलांड के खेले गए माच में भारतिय टीम को हार का सामना करना पड़ा था जिसके बाद से ही मुकाबले को लेकर भारतिय टीम की तयारियों पर स सबसे जादा खास रहा है हाला कि अब Android और iOS दोनों यूजर अब ग्रूप Voice Chat को वीडियो कॉल में तबदील कर सकते हैं इतना ही नहीं इसमें WhatsApp में अलग noise separation और tablet support जैसे फीचर भी दिये गया है कंपनी की तरफ से मिली जानकारिक इनुसार अभी ग्रूप कॉलिंग के लिए मेंबर्स की संख्या 30 ही होगी हाला की बाद में इसे बढ़ाया जा सकता है जिसके तहत अब नए फीचर्स के आजाने के बाद यूजर अब किसी भी ग्रूप में voice chat को ग्रूप वीडियो कॉल म बदल सकेंगे आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है जगदीश राम विनीत भारती, शार्दा सिना, संजीव कुमार, भारत प्रसाद, आदर अनुच रमेश यादफ, पुर्शोतम कुमार, सोशेल कुमार यादफ, श्वैता रॉय प्रदीप, सोनम कुमा इसके लावा मारी तीम को और भी लोगों के जवाब बच्छे लगे हैं, मगर समय कि आप आपके कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहें, कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे, तो चले बढ़ते हैं, आपके सवाल कि और आज़ का सवाल को चिस प्रकार है, आपके नुसार प्लास्टिक के समार पर नियंत्रन लाने के लिए बिहार में कौन-कौन से कदम उठाए जाने की ज़रूरत है, अपने जवाब हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं, इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही, देश